आज बनाएंगे mungdal aur suji से बनी ये टेस्टी मिठाई जो आपने पहले कभी नहीं खाई होगी। देखिए कितनी ही यम्मी और टेस्टी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. Hello, welcome back my YouTube family. तो सबसे पहले ये mungdal को हम रात भर के लिए भिगो लिए हैं और इसके बाद इसे हम मिक्सर जार में पीस लेंगे। जितना आप भिगोए हैं उसी अनुसार पीस लें और उसमें उसी अनुसार एक कप दूध डाल दें और फिर से इसे हम इस तरह से बंद करके इसे ग्राइंडर में पीसेंगे और इसका एक स्मूथ पेस्ट बनाएंगे। देखिए पिस चुकी है इस तरीके से। इसके बाद एक पैन गरम करेंगे और उसमें दो चम्मच घी डालेंगे और उसे मेल्ट होने देंगे। इसके बाद इसमें हम आधा कप suji डालकर पाँच मिनट के लिए भून लेंगे हल्के आंच पर। ध्यान रखें कि suji ज़्यादा नहीं लेना है। इसके बाद इसमें mungdal का पेस्ट ऐड कर देंगे। mungdal का पेस्ट की क्वांटिटी ज़्यादा होगी तभी ये मिठाई टेस्टी बनेगी, क्योंकि ये mungdal ki mithai है इसलिए mungdal की क्वांटिटी ज़्यादा होगी। तो चलिए इसे दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर भून लेते हैं। चलिए दस मिनट हो चुके हैं। इसी स्टेज पर हम दूध डाल देते हैं और स्वाद अनुसार चीनी डाल देते हैं और फिर से इसे हम मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। इस तरीके से गुठलियाँ सब मिटाते हुए मिक्स करेंगे और इस तरीके से सूखा पेस्ट बनाएंगे। इसके बाद कुटी हुई इलायची और कुछ dry fruits ऐड करके फिर से इसे मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से मिक्स करने के बाद अब इसी स्टेज पर हम एक चम्मच घी डालेंगे ताकि मिठाई हमारी टेस्टी और अच्छी बने और इस तरह से घी को भी इसमें मिक्स कर लेंगे। तो बस हमारी मिठाई की डो अब तैयार हो चुकी है। चलिए अब इसे एक डब्बे में सेट कर लेते हैं एक घंटे के लिए। इस तरीके से शेप देते हुए ऊपर से गार्निश कर दे dry fruit से और इसे इस तरीके से प्रेस करके दबा दें और इसे एक घंटे के लिए रेस्ट करने दें। एक घंटे हो चुके हैं। चलिए इसे चाकू की मदद से निकाल लेते हैं। देखिए हमारी मिठाई कितनी टेस्टी बनकर तैयार हुई है और बस इसे चाकू से कट कर लें मिठाई की शेप में और आप देख सकते हैं कि ये मिठाई कितनी ही टेस्टी बनकर तैयार हुई है। तो एक बार मेरे तरीके से ये मिठाई ज़रूर ट्राई करें, आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.